देखिए, आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हो स्टूडेंट्स, ठीक है। ये जो आपको दिख रहा है एक मतलब वुडन का फ्रेम है, उसके अंदर वायर्स के अंदर सारे बिट्स लगे हुए हैं, ठीक है। वो है एबेकस। एबेकस क्या है? बहुत पुराना, सबसे पुराना कैलकुलेटर है ये, मतलब कंप्यूटर है, कैलकुलेटर भी नहीं कंप्यूटर है। देखो अब आप जो अभी कंप्यूटर स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हो उसके हिसाब से आप मान सकोगे कि ये कंप्यूटर है, ठीक है। तो ये वन टाइप ऑफ क्या है, कंप्यूटर है, जो आपके स्क्रीन पे दिखता है वो एबेकस, ठीक है। मतलब इसमें क्या है, जो बिट्स है वो बिट्स को आप काउंट करोगे और इसके हिसाब से आपको प्लस और माइनस सिखाते थे, ठीक है। बहुत सारी स्कूलों में अभी प्राइमरी सेशन में, सीनियर जूनियर केजी में भी ये दिखाते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि आप इसको भी, मतलब इसको एबेकस सबसे बेसिक कैलकुलेटिंग डिवाइस, मतलब कंप्यूटर बनाने का हमें शुरुआत कहाँ से हुई, तो एबेकस से, ठीक है। फिर हमारे पास आता है दूसरा, मैं आपको स्क्रीन दिखाती हूँ, ठीक है। फिर हमारे पास आता है देखो स्लाइड रूल्स, ठीक है। ये आपको स्क्रीन दिखता है स्लाइड रूल्स वाला। इसमें क्या है देखो, जैसे हमारे पास स्केल होती है जिससे हम मेजरमेंट लेते हैं, ठीक है, मैथ्स में और साइंस में कोई भी फिगर बनाने के लिए, तो जो ये मेजरमेंट स्केल है उसका यूज़ करके कंप्यूटर में ऑपरेटिंग का काम होता था, मतलब प्लस माइनस डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि ये मेजरमेंट रूल्स का भी यूज़ करते थे और उसके हिसाब से उसमें काम करते थे, जिसको हम स्लाइडर रूल्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्लाइडर रूल्स। क्या बोलते हैं? स्लाइडर रूल्स। ये बहुत पुराने तरीके हैं जिससे हम कंप्यूटर में plus minus addition division multiplication वो सब करते थे, ठीक है। आजकल तो ये है भी नहीं, ठीक है। बहुत पुराने स्टाइल में ये डिवाइस यूज़ होता था कंप्यूटर में काम करने के लिए। फिर हमारे पास आता है बच्चों, हाँ, फिर हमारे पास आता है वैक्यूम ट्यूब्स और वो सारी जनरेशन्स, ठीक है, वो मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये है हमारे पास generation of the computers and their characteristics, मतलब फर्स्ट कंप्यूटर आप देख सकते हो, फर्स्ट जनरेशन, ठीक है। फर्स्ट जनरेशन में आप देख सकते हो कि एक बड़ा सा आपको बॉक्स जैसा दिखेगा, उसमें बहुत सारी स्विचेस आपको दिखती है, ठीक है, और मतलब पूरा एक रूम जितना बड़ा कोई मशीन हो ऐसा आपको लगता है, ठीक है। तो वो था हमारा फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर। कौन से जनरेशन का? फर्स्ट जनरेशन का। देखो इतना बड़ा कंप्यूटर फर्स्ट जनरेशन में था। और तब वो जो फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर था उसका नाम था यूनिएक। क्या था? यूनिएक। फिर मैं आपको दिखाऊंगी बाद में उसका टेबल कि कौन से जनरेशन में कौन सा कंप्यूटर था, ठीक है। कौन सा था? यूनिएक।
फिर आप देख सकते हो उसके बाजू में सेकंड जनरेशन। तो सेकंड जनरेशन में ट्रांजिस्टर यूज़ होता था। क्या यूज़ होता था? ट्रांजिस्टर। देखो फ़र्स्ट जनरेशन से थोड़ा छोटा है, पर पूरा एक टेबल, हमारा पूरा एक जो स्टडीज़ टेबल बोल सकते हैं, वो पूरा एक टेबल भर जाए उतना बड़ा तो है। अब उतने बड़े मशीन के साथ काम करना, एक साथ काम करना, एक साथ उसमें डेटा एंटर करना, फिर प्रोसेस होना, फिर उसका आउटपुट मिलना, ठीक है, वो सब कुछ लेंथी प्रोसेस है, मतलब बहुत लंबा प्रोसेस है और आपको बहुत वेट भी करना पड़ेगा, मतलब टाइम कंज्यूमिंग भी है, आपको टाइम ज़्यादा देना पड़ेगा। अब ये दोनों चीज़ आप देख सकते हो फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन में, ठीक है। तो उसमें क्या होता था कि फर्स्ट एंड सेकंड जनरेशन में एक तो आप देख सकते हो उसका साइज़ बहुत बड़ा है, उसको चलाने के लिए देखो उसमें वायर्स भी बहुत सारे हैं, तो उसको चलाने के लिए ज़्यादा आदमियों की ज़रूरत होगी। फिर उसमें हीटिंग भी ज़्यादा आती थी, इतना बड़ा मशीन है तो हीट तो करेगा, तो हीटिंग का भी प्रॉब्लम होता था। तो अब ये सब प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, और सबसे मेन प्रॉब्लम तो उसकी साइज़ छोटी करने के लिए, अब इतना बड़ा रूम जितना कंप्यूटर हो तो आप आपके घर पे लाओगे, अगर लाओगे तो भी एक एक्स्ट्रा रूम आपको बनाना पड़ेगा उसको रखने के लिए, ऑफिस में ले जाएँगे तो भी उसके लिए एक एक्स्ट्रा रूम बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये तो बहुत डिफिकल्ट बात हो गई। तो अब क्या हुआ, तो उसमें एक नया जनरेशन आया जो है हमारा थर्ड जनरेशन, और थर्ड जनरेशन में हमने इंटीग्रेटेड सर्किट यूज़ किया है। आप देख सकते हो थर्ड जनरेशन का कंप्यूटर नीचे की लाइन में है, देखिए थर्ड जनरेशन लिखा हुआ। हम्म। तो उसमें हमने इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज़ किया है, ठीक है, जो छोटा है, मतलब सेकंड जनरेशन से तो छोटा है, मतलब हमारे टेबल पे एक कोने में आ जाए। देखो उसका मॉनिटर कितना पुराना है, जैसे हमारा पुराने कंप्यूटर्स जो ब्लैक एंड वाइट टीवी आते थे उस, उस तरह। फिर उसका सीपीयू आप देखो ऐसे पूरा स्लीपिंग मोड में, मतलब ऐसे स्लीपिंग स्टाइल का सीपीयू था, मतलब ऐसे हॉरिजॉन्टल मोड, ठीक है। अभी हमारे पास वर्टिकल आते हैं सीपीयू, मतलब ऐसे खड़े हुए, और उसमें भी आप देख सकते हो, देखो मतलब उसका हैवी वजन आपको लगेगा, कीबोर्ड भी कितना बड़ा है, ठीक है, कीबोर्ड भी आपको थिक लगता है, मतलब मोटा और बड़ा लगता है, तो कीबोर्ड भी इतने बड़े बड़े थे, मॉनिटर भी इतने बड़े थे, और आप देख सकते हो उसमें ग्रीन कलर में कुछ लिखा है, तो कहने का मतलब थे इतने कलर्स भी नहीं थे, सिर्फ रेड ग्रीन और ब्लैक वाइट का ही आप यूज़ कर सकते हो थे। तो ये था हमारा थर्ड जनरेशन। थर्ड जनरेशन में हमारे पास आते हैं इंटीग्रेटेड सर्किट। फिर हमारे पास आता है फोर्थ जनरेशन का कंप्यूटर, ठीक है। फोर्थ जनरेशन है जो सबसे latest generation, latest in the sense कि जो अब हम कंप्यूटर अभी यूज़ करें ना, वो सब फोर्थ जनरेशन में आ ही गए थे, उसका बेसिक।
जो है 1980 से बाद का 1980 के बाद के सारे फोर्थ जनरेशन है। उसमें हमने very large scale integrated circuit का यूज़ किया है मतलब वी एल एस आई का यूज़ किया है। किसका यूज़ किया है? वी एल एस आई किसका यूज़ किया है? वी एल एस आई का use very large scale integrated circuit तो ये भी कंप्यूटर अभी जो आज यूज़ करे उसे तो थोड़े बड़े हैं। देखो उसका कीबोर्ड भी कितना बड़ा है और हैवी लग रहा है आपको। ठीक है मॉनिटर थोड़ा स्टैंडिंग पोजीशन में है स्लैंटिंग नहीं है स्टैंडिंग पोजीशन में है और उसकी क्लियरिटी भी बढ़ गई है। ठीक है, फिर हम उसमें जैसे कि हम अभी जो पीसी बोल रहे हैं पर्सनल कंप्यूटर उसकी शुरुआत हो गई थी। हमारे ऑफिस में, घर में, इवन कंप्यूटर लैब में जो भी कंप्यूटर है वो सारे फोर्थ जनरेशन में बनने शुरू हो गए थे। Even super computer super computers भी फोर्थ जनरेशन में बनने शुरू हो गए थे। मतलब सबसे वास्ट मतलब बहुत ही डेवलपमेंट था फोर्थ जनरेशन में, ठीक है। बहुत सारे लोग कंप्यूटर्स का यूज़ करने लगे थे, सबसे फास्ट डेवलपमेंट था सब, मतलब बिजनेस में, स्कूल में, कॉलेजेस में, सभी जगह पे इसका यूज़ होने लगा था, ठीक है। फिर हमारे पास आता है फिफ्थ जनरेशन, ठीक है। तो फिफ्थ जनरेशन में आप देख सकते हो, फिफ्थ जनरेशन में ये एक छोटा एक कंप्यूटर है जो आज हम यूज़ करते हैं। उसमें माउस भी देखो वायर बिना है। फिफ्थ जनरेशन में माउस शुरू हो गया था ताकि आप ग्राफिक्स का काम, ड्राइंग का काम भी कर सकते हो, ठीक है। ड्राइंग का काम भी आप कर सकते हो। फिफ्थ जनरेशन में जो हमारे पास नोटबुक, मतलब जो छोटे छोटे लैपटॉप है, उसकी शुरुआत हो गई थी। कंप्यूटर से भी छोटे लैपटॉप, उसकी शुरुआत हो गई थी, ठीक है। उसमें पेंटियम प्रोसेसर की भी शुरुआत हो गई थी। मतलब आज जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है वो कौन सी है? फिफ्थ जनरेशन की। और उससे भी लेटेस्ट आजकल तो रोबोटिक्स चल रहा है, तो वो रोबोटिक्स भी हम फिफ्थ जनरेशन के बाद शुरू हुआ था। क्लियर है इतना? तो ये सारे बेसिक्स कंप्यूटर देखे हमने, जो generation of the computers and their characteristics मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं, फर्स्ट जनरेशन से लेके फिफ्थ जनरेशन के। और आज के तौर पे, मतलब आज के ये जनरेशन में हम each and everywhere computer use करते हैं। जैसे कि आप ऑफिस में जाओ, कंप्यूटर, अभी तो ऑनलाइन पढ़ाई शुरू हो गई है, ठीक है, ऑनलाइन एजुकेशन शुरू हो गया है। किसी मॉल में जाते हो तो वहाँ कंप्यूटर के थ्रू बिल बनता है, किसी छोटी शॉप में जाते हो तो भी कंप्यूटर के थ्रू बिल बनता है, ठीक है। इवन आप जब टिकट लेते हो, ऑनलाइन शॉपिंग करते हो तो पेमेंट करते हो तो क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के थ्रू करते हो, तो उसमें भी छोटा कंप्यूटर होता है, ठीक है। तो कहने का मतलब है ईच एंड एवरी फील्ड में कंप्यूटर का यूज़ होता है। क्लियर है सबको? ठीक है। तो ये हमने चैप्टर नंबर फर्स्ट का रिवीजन ले लिया। तो आप देख पाते हो कि chapter number one, two and three का हमने ऑल ओवर रिवीजन ले लिया है। अब हमें चैप्टर नंबर थ्री बहुत डिटेल्स में पढ़ना है, जो है पावर पॉइंट, जिसमें हमें प्रैक्टिकल और थ्योरी दोनों लेना है।
ठीक है, प्रैक्टिकल थ्योरी दोनों लेना है, बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाना आपको अच्छे से आ जाएगा। ठीक है, चैप्टर नंबर वन और टू, टू में थोड़ा प्रैक्टिकल था, चैप्टर नंबर वन में तो पूरा थ्योरी था। ठीक है, मतलब कंप्यूटर के जनरेशन, उसके पार्ट्स, कीबोर्ड, मॉनिटर, माउस, वो सब कुछ इस तरह से थे। क्लियर है? ठीक है, तो ये सब कुछ हमने देख लिया है। ओके, तो आज का वीडियो हम यहाँ तक रखते हैं। आप चैप्टर नंबर वन और टू का अच्छे से रिवीजन कर लेना, चैप्टर नंबर थ्री का थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन देख लेना, पावर पॉइंट का जो विंडो है उसका डिस्क्रिप्शन भी आप एक बार देख लेना। क्लियर है? तो यहाँ पे मैं विंडो क्लोज करती हूँ।